नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और वर्कशीट के माध्यम से आप अपनी पढ़ाई को एंजॉय कर रहे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। लेकिन आज की वर्कशीट शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए आज की वर्कशीट है कक्षा छः के हिंदी विषय की वर्कशीट नंबर तीन और यह बहुत ही इंटरेस्टिंग वर्कशीट है क्योंकि इसमें हमें पहेलियां जाननी है, वो भी चित्र पहेली चित्रों के माध्यम से। तो सबसे पहले देखिए ये क्या है, ये आकाश है और ये सूरजमुखी है। चित्रों को पहले आप देख लीजिए। उसके बाद यह वृक्ष है, यह सूरज है, ये आंख है और यहाँ पर कठपुतली है और ये समुद्र है, जहाज भी है और ये क्या है, कमल का फूल है। तो अब हम इसी के माध्यम से इसको भरेंगे। यहाँ जो दी गई है आप इसको देखिए इसमें क्या क्या आएगा। तो सबसे पहले यहाँ है सु, तो ये आएगा सुमन होगा। यहाँ पर सुमन मतलब क्या होता है, फूल होता है, सुमन हो गया। और यहाँ आंख का चित्र दे रहा है तो ये न तो पहले से है, तो यहाँ हम करेंगे नयन, नयन हो गया। अब यहाँ देखिए यहाँ दी न है, पांचवी पर क है, तो फिर यहाँ दिनकर हो जाएगा। दिनकर का मतलब सूर्य होता है। तो इस तरह से। और चौथा में अंग है, बीच में खाली जगह है, र है, तो यह अंबर हो जाएगा और अंबर का मतलब होता है आकाश, आसमान हो गया। अब इतने दूर का ये कंप्लीट हो गया। अब हम नेक्स्ट स्टेप लेते हैं और इसको करते हैं। अब यह है, यहाँ तो यहाँ तक तो दिनकर हुआ था, आपने देखा था। अब है क, ये देख रहे हैं ना पांचवा, तो ये कठपुतली है, तो हम लिखेंगे क ठ पुतली, कठपुतली, ये हो गया। उसके बाद ये है यहाँ वृक्ष है, तो वृक्ष को क्या कहते हैं, तरुवर कहते हैं, तो ये हो जाएगा तरुवर, तरुवर। और फिर ये हो जाएगा आठवां जलज और जहाज, तो आप इसको लिखेंगे सातवां नीरज हो गया और आठवां जहाज है, तो यहाँ हम जहाज लिखेंगे, जहाज, क्योंकि उसमें फोटो जहाज की है, पानी के जहाज की है। तो इस तरह से आपकी ये पहली सॉल्व हो गई। देखिए यहाँ जहाज है। अब है चित्र पहेली में दिए गए किन्हीं पांच शब्दों के दो दो समानार्थी शब्द लिखिए। जैसे सुमन, तो सुमन का पुष्प और फूल होगा। तो हमने पहले क्या लिखा था? <clears throat> नयन, नयन लिखा था, तो नयन का क्या होगा? आंख और नेत्र। नयन का होगा आंख और नेत्र। दूसरा है फूल, फूल का होगा, और फूल का तो हो ही गया है। अब इसमें जो शब्द आए हैं तरुवर, एक आया है तरुवर, तो तरुवर का होगा वृक्ष और पेड़। तीसरा शब्द आया है अंबर, तो अंबर का क्या होगा? एक शब्द आया है ना अंबर, अंबर का आसमान, आसमान और गगन। उसके बाद चौथा शब्द आया है जहाज, या फिर आप कोई आसान सा शब्द दिनकर ले लीजिए, दिनकर, दिनकर का होता है सूर्य या सूरज, सूरज हो गया। और पांचवा कोई शब्द ले लीजिए न, पांचवा में आप ले सकते हैं ये ले लीजिए, नीरज ले लीजिए या जलज ले लीजिए। जलज, जलज मीन्स क्या होता है? कमल, कमल होता है। और एक हमने नीरज इसका लिया है। तो इस तरह से सबका पर्यायवाची शब्द हो गया, दो दो पर्यायवाची हो गया, समानार्थी को ही पर्यायवाची शब्द कहते हैं। तो इस तरह से आपकी ये इंटरेस्टिंग वर्कशीट कंप्लीट हुई। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.